तो welcome back to my channel. I hope you all are doing really really great. Well guys, आज के वीडियो का टॉपिक है which baby oil is best for baby massage. कौन सा baby oil सबसे अच्छा है बेबी के मसाज के लिए और हमें कौन सा baby oil यूज करना चाहिए। और ऑल्सो मैं ये भी बताऊंगी आपको कि मैं अपनी बेटी के लिए कौन सा baby oil यूज करती हूँ। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है, नीचे एक रेड कलर की बटन होगी जिसमें सब्सक्राइब लिखा होगा, उसको टच करना है, साथ ही एक बेल आइकन होगी उसको भी टच करना है। इससे क्या होगा, जब भी हम कोई नई वीडियो पोस्ट करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी और आप कोई भी वीडियो मिस नहीं करोगे। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। वेल, दोस्तों, अभी मार्केट में इतने सारे ब्रांड हैं बेबी के प्रोडक्ट के और इतने सारे baby oil हैं कि हम कंफ्यूज हो जाते हैं कहीं ना कहीं हम पेरेंट्स की हम कौन सा massage oil अपने बेबी के लिए यूज करें, कौन सा सही होगा। तो वेल, दोस्तों, अगर मैं बात करूं baby oil की तो सारे baby oil बेबी के अकॉर्डिंग ही डिज़ाइन किए होते हैं, बेबी के अकॉर्डिंग ही बनाए होते हैं, तो सारे baby oil सही हैं, बेबी के लिए अच्छे हैं। ये डिपेंड करता है बेबी के स्किन पे, बेबी के स्किन पे जो भी baby oil सूट कर जाए वो उसके लिए सबसे best baby oil होता है। अब हम पेरेंट्स ये सोचने लगते हैं यहाँ पर कि हम कैसे डिसाइड करें कि कौन सा baby oil बेबी को सूट कर रहा है और कौन सा baby oil बेबी को सूट नहीं कर रहा है। तो इसके लिए मैं यहाँ पर आपको baby oil के बारे में बताती हूँ कि baby oil कितने तरह के होते हैं। तो guys, baby oil basically two types के होते हैं, एक होता है वेजिटेबल्स ऑयल और दूसरा होता है मिनरल्स ऑयल। तो जो वेजिटेबल्स ऑयल होते हैं वो प्लांट बेस्ड प्रोडक्ट होते हैं और जो मिनरल्स ऑयल होते हैं वो पेट्रोलियम प्रोडक्ट बेस्ड ऑयल होता है। प्लांट बेस्ड लाइक प्लांट से अकर किए जाते हैं, लाइक कोकोनट ऑयल हो गए, ऑलिव ऑयल हो गया, आलमंड ऑयल हो गई, ऐसे ही जो भी प्लांट से uh, निकाले जाते हैं उसे हम लोग वेजिटेबल ऑयल कहते हैं। दोनों के ही अपने अपने गुण हैं और दोनों ही अपने जगह बेहतर है। तो अब मैं बताती हूँ दोनों के फ़ायदे क्या क्या हैं। अगर आप वेजिटेबल अगर हम वेजिटेबल ऑयल की बात करें तो वेजिटेबल ऑयल बेबी के लिए स्किन फ्रेंडली है, वो आसानी से बेबी के स्किन में मिल जाती है, उसे बेबी को कोई दिक्कत नहीं होती है उसको एडजस्ट करने में। और सेकंड थिंग की अगर मैं बात करूँ तो ये ये स्किन को न्यूट्रिशन भी देता है, ये स्किन को न्यूट्रिशन भी प्रोवाइड करता है। और थर्ड की अगर मैं बात करूँ तो ये स्किन को ग्रोथ करने में भी हेल्प करता है वेजिटेबल ऑयल। अब हम लोग बात करते हैं मिनरल ऑयल की, तो इसमें सबसे बड़ा खासियत यह है कि यह प्योर पेट्रोलियम प्रोडक्ट होते हैं, ये प्योर पेट्रोलियम प्रोडक्ट से निकाले हुए ऑयल होते हैं, तो ये बहुत अच्छा होता है। ये इस वजह से यह लीस्ट एलर्जिक हो जाता है, इससे बेबी को किसी प्रकार का कोई एलर्जी नहीं होगी और ये बेबी के लिए आप बेबी पे आसानी से यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई एलर्जी नहीं होगी। तो दोनों के अपने अपने फ़ायदे हैं, आप दोनों ही ऑयल यूज कर सकते हो। हाँ, ध्यान देने वाली बात यहाँ पे ये है, अगर आप वेजिटेबल ऑयल यूज करते हो तो यहाँ पे आ, कुछ ऐसे तेल हैं, वेजिटेबल्स ऑयल हैं जो मीन्स बेबी के लिए सही नहीं है। लाइक अगर आप सरसों का तेल बेबी के बेबी के स्किन के ऊपर यूज़ करते हो तो वो बेबी के लिए सही नहीं है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हार्ड होता है और उसमें एक पदार्थ ऐसी पाई जाती है ओलिक एसिड करके, तो वो बेबी के स्किन के लिए बिल्कुल बिल्कुल सेफ़ नहीं है, वो बेबी के स्किन को डैमेज कर सकती है। तो इस तेल को अवॉइड करें। और गाइस यहाँ पे और एक ऑयल है वेजिटेबल्स ऑयल में, ऑलिव ऑयल, जो सब सब बहुत ज़्यादा बेस्ट मानते हैं, तो उसमें भी ओलिक एसिड की मात्रा ज़्यादा होती है, तो इसे भी अगर आप बेबी को बेबी से बेबी के लिए अवॉइड ही करो तो ही अच्छा है। अगर आपका बेबी का स्पेशली आपके अगर बेबी का स्किन ड्राई है या फिर उसका स्किन सेंसिटिव है तो आप इस तेल को अवॉइड कर सकते हो। तो दो तेल को आप अवॉइड कर सकते हो, बाकी सारे वेजिटेबल्स ऑयल आप अपने बेबी के लिए डेफिनेटली यूज कर सकते हो। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ coconut ऑयल की ऑयल की तो उसमें एक चीज़ हमें देखनी होती है, वो है एक तत्व होती है, वो है लिनोलिक एसिड करके। अगर जिस वेजिटेबल ऑयल में यह तत्व सबसे ज़्यादा हो या ज़्यादा मात्रा में पाई जाए तो वो तेल बेबी के मसाज के लिए सबसे बेस्ट होता है। तो coconut ऑयल में लिनोलिक एसिड बहुत ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है, तो आप अगर अपने बेबी के लिए coconut ऑयल यूज करते हो तो उससे बेस्ट कुछ भी नहीं है। आप अपने बेबी के लिए definitely coconut use coconut oil use कर सकते हो। वेल, दोस्तों, अगर मैं बात करूँ मैं कौन सा तेल अपनी बेटी के लिए यूज करती हूँ, तो मैं भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूज थी अनवी के टाइम पे कि कौन सा baby oil मैं उसके लिए यूज करूँ, कौन सा आ, सही है कौन सा नहीं। तो इस वेल, दोस्तों, मैंने स्टार्टिंग में अनवी के लिए सारे प्रोडक्ट्स जॉनसन्स बेबी के मंगवाए थे, क्योंकि मैंने उसके बारे में बहुत सुन रखा था, बचपन से सुना था, और जिससे भी सुनो तो वो जॉनसन्स बेबी जॉनसन्स बेबी बोलते थे, तो मैंने फिर ज़्यादा सोचा नहीं और जॉनसन्स बेबी का पूरा किट मंगवा लिया। फिर मैंने सर्च किया, रिसर्च किया इस मैटर पे, तो मुझे एक प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगा, वो था हिमालय का। उसमें सारे प्रोडक्ट नेचुरल थे और हर्बल थे, तो मुझे वो लगे। और मैं भी हिमालय यूज करती थी, तो हिमालय की प्रोडक्ट यूज करती थी, तो मुझे और भी अच्छा लगा कि उसमें एक फेथ था, एक विश्वास था, तो फिर और भी आसान हो गया हमारे लिए हिमालय को चुनना। फिर मैंने कुछ दिन तक हिमालय का मसाज ऑयल भी कंटिन्यू किया और उससे हिमालय के ऑयल से मसाज करने लगी। उसके बाद फिर मैंने अनवी के डॉक्टर से पूछा कि कौन सा मसाज ऑयल बेबी के लिए बेस्ट होता है, तो उन्होंने बताया कि coconut oil is best for baby massage. तो फिर मैंने कहा कि मैं तो ये हिमालय ये ऑयल यूज कर रही हूँ, तो उन्होंने कहा अगर बेबी के स्किन को वो सूट कर रहा है तो वही बेस्ट है उसके लिए, कोई दिक्कत नहीं है, आप उसको कंटिन्यू कर सकते हो। बट मैंने क्या किया, मैंने फिर हिमालय कुछ दिन और कंटिन्यू किया, उसके बाद फिर मैं coconut ऑयल यूज़ करने लगी। और अभी मैं अनवी पे अनवी पे coconut ऑयल से ही मसाज करती हूँ और coconut ऑयल ही यूज़ करती हूँ। वेल दोस्तों, मैं जो भी प्रोडक्ट अनवी के लिए यूज करती हूँ उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगी, आप चाहो तो वहाँ से वहाँ पे जाके चेक कर सकते हो या फिर परचेज कर सकते हो। ओके then आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दें, और साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें।
और अब मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।